Hey everyone, this is Simran and welcome to IGNOU epathshala. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे और अपने घर में सेफ होंगे और अपनी तैयारी भी रेगुलर बेसिस पे कर रहे होंगे। तो जैसा कि आप जानते हैं कि हम globalization चैप्टर स्टार्ट कर चुके हैं और मैंने अपने पिछले वीडियो में आपसे डिस्कस किया था कि globalization होता क्या है और क्या ज़रूरी है कि globalization हो, और हमने बात किया था मेजर फोर्सेस जो globalization को हेल्प करते हैं। ठीक है, तो आज हम डिस्कस करेंगे effects of globalization and cross border merger and acquisition के बारे में। ठीक है, तो अगर आप में से किसी ने पिछले वीडियोस नहीं देखे हैं तो प्लीज़ उनको ज़रूर देखिएगा। आई होप आपको वो काफ़ी हेल्पफुल होंगे। और अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और हाँ, बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि मैं कोई भी वीडियोस को अपलोड करूँ तो आपके पास उसका नोटिफिकेशन ज़रूर जाए। ठीक है, तो अपने सेशन को स्टार्ट करने से पहले मैं एक चीज़ आपको बताना चाहती हूँ कि मैं हर वीडियो में अब एक आई बटन आप देखते होंगे ऊपर मेरे वीडियोस में, तो मैं एक पोल जनरेट करती हूँ कि आपको वीडियोस हेल्पफुल हैं या नहीं है। तो प्लीज़ आप उन पे येस या नो प्रेस ज़रूर कर दिया करिए ताकि मुझे पता चलता रहे कि आपको वीडियोस अच्छे लग रहे हैं, नहीं लग रहे और क्यों नहीं लग रहे हैं, तो उसका फीडबैक ज़रूर दीजिएगा ताकि मैं उन सब चीज़ों को कंसिडर कर सकूँ और अपने वीडियोस को और ज़्यादा फ्रेंडली बना सकूँ आप लोग के लिए। ठीक है, तो चलिए अपने सेशन को हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम globalization एंड टेक्नोलॉजी के बारे में डिस्कस कर लेते हैं क्योंकि ये मेजर फोर्सेस ऑफ globalization का ये एक पॉइंट था जो कि हमने अपनी पिछली वीडियो में नहीं डिस्कस किया था। ठीक है, तो पहले इसको डिस्कस कर लेते हैं, फिर आगे का सेशन कंटिन्यू करेंगे। ओके, तो globalization और टेक्नोलॉजी के क्या रिलेशनशिप है, देखिए बहुत ही सीधा सा एग्जाम्पल ये है कि इस टाइम पे जो कि कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन चल रही है ऑल ओवर वर्ल्ड, मैं कंट्री के किसी एक पार्ट में हूँ और आप कंट्री के किसी एक पार्ट में हैं, ठीक, और आप मेरे वीडियोस को ईजिली देख सकते हैं और ईजिली घर से पढ़ाई कर सकते हैं। क्यों पॉसिबल है, कैसे पॉसिबल हुआ ये? With the help of technology, right. तो टेक्नोलॉजी ने हमको बहुत ज़्यादा हेल्प किया है हमारी मार्केट को या हमारी इकॉनमी को बूस्टअप करने में, ठीक है, एक कॉम्पिटिटिव एज देने में, right. So globalization has led to new markets and information technology is one of the technologies fostered to the new markets in this increasing competitive world. Okay, तो पहले की बात करें अगर हम, तो पहले हम लोग डेस्कटॉप यूज करते थे, है ना। फिर टेक्नोलॉजी कुछ अपग्रेड हुई तो हम लोग ने लैपटॉप्स यूज करना स्टार्ट किया, और अपग्रेड हुई तो लैपटॉप्स के बाद आपका नोटबुक्स आ गए, फिर बहुत ही ढेर सारी नई नई चीज़ें इनोवेटिव आती गई, और फिर उसके बाद फ़ोन, जैसे कि आप जानते ही हो अब, और हम लोग इतना ज़्यादा एडिक्टेड हो चुके हैं इन इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस से कि अब इनके बिना शायद रह भी नहीं सकते, है ना। तो एक तरह से ये टेक्नोलॉजी हमारे लाइफ का एक पार्ट ही बन गई है, राइट। तो technology has helped us in overcoming the major hurdles of globalization and international trade such as trade barriers, lack of common ethical standards, transportation cost and delay in information exchange, thereby changing the marketplace. Okay, तो इंफॉर्मेशन एक्सचेंज भी काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव हो गया with the help of technology. जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट थी वो भी कहीं ना कहीं टेक्नोलॉजी की वजह से कट डाउन हुई, ठीक। जो हमारे स्टैंडर्ड्स थे वो भी कहीं ना कहीं एक हाई हो गए और हमारे ट्रेड में जो हर्डल्स आ रहे थे या बैरियर्स जिनको कहते हैं हम आ रहे थे वो भी कहीं ना कहीं टेक्नोलॉजी की वजह से कम हो गए, ठीक है, उनको हम कहीं ना कहीं रिड्यूस कर पाए, ठीक। तो technology has enabled the software experts to work collaboratively over the network with companies from around the world. The technological advancement has helped a lot in creation and growth of global market. MNCs, that is multinational corporations, can be seen as a central actor of globalization. Markets have become global at a rapid pace as indicated by several kinds of trade extended to foreign countries. अब जैसा कि पता है आपको कि ये कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन चल रही है और मैक्सिमम नंबर ऑफ कंपनीज अपने एम्प्लॉय से वर्क फ्रॉम होम करवा रही हैं, ठीक। और ये क्यों पॉसिबल हो पाया? With the help of technology. अगर हमारी इकोनॉमी क्लोज्ड इकोनॉमी होती और ट्रेड ना करती तो क्या ये सब पॉसिबल होता? नहीं हो पाता। और I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं अपनी नेक्स्ट स्लाइड पे। ना, तो चलिए अब डिस्कस करते हैं effects of globalization on world economy. अभी तक तो हमने बात कर ली कि GLOBALIZATION क्या होता है, नेसेसरी है कि नहीं है और मेजर कौन से फोर्सेस है जो GLOBALIZATION को ड्राइव करते हैं। अब समझते हैं कि GLOBALIZATION का क्या इफेक्ट पड़ा हमारी वर्ल्ड इकोनॉमी पे, ठीक। पहला पॉइंट है रैपिड ग्रोथ ऑफ बिजनेस। जैसा कि हम जानते हैं कि new technologies, new innovative techniques use कर रहा है बिजनेस अपने अपने बिजनेस को ग्रो करने में बिजनेसमैन, तो क्या है एक तरह से बूम है बिजनेस के लिए, ठीक। नेक्स्ट पॉइंट है अपॉर्चुनिटी टू गो ग्लोबल, ठीक। अगर हम एक क्लोज्ड इकोनॉमी में रहें तो हमारे पास अपॉर्चुनिटी सिर्फ उतनी रहेगी जितनी उसे कंट्री में है, ठीक है। लेकिन अगर हम अपनी इकोनॉमी को ओपन कर देते हैं और ग्लोबल इकोनॉमी में काम करने लग जाते हैं तो हमारे पास अपॉर्चुनिटीज भी बढ़ जाती हैं, ठीक है। हर पर्सपेक्टिव से, चाहे हम कुछ भी करना चाहें, चाहे अपने बिजनेस करना चाहें, चाहे हम फॉरेन में जाके पढ़ाई करना चाहें, ठीक है, चाहे जॉब पर्पज से, एन नंबर ऑफ रीजंस रहते हैं और हमारे पास हर चीज़ की अपॉर्चुनिटी बढ़ जाती है, ठीक है।
नेक्स्ट पॉइंट है introduction of various new technology ठीक है? ग्लोबल इकोनॉमी में काम कर रहे हैं एक कंट्री से दूसरी कंट्री ट्रेड हो रहा है तो टेक्नोलॉजीज भी अपग्रेड होती रहेंगी, ठीक? Rise in access of technology in rural area जैसा कि हम जानते हैं कि हमारा रूरल एरिया बहुत ज़्यादा बैकवर्ड रह जाता है, लेकिन globalization के आने के बाद वो भी कहीं ना कहीं एक तरह से राइज कर गया क्योंकि देखिए रूरल एरियाज के भी लोग अब फोन्स को मोबाइल फोन्स को ईजिली चला लेते हैं ना? तो ये किस वजह से पॉसिबल हो पाया? जस्ट बिकॉज ऑफ globalization ठीक? न्यू टेक्नोलॉजी इन एग्रीकल्चर अब जो हमारे फार्मर्स हैं, वो भी new new technologies new machines new fixtures use कर रहे हैं एग्रीकल्चर में, ताकि वो अपनी जो क्रॉप्स हैं, उनको और जल्दी बढ़ा सके और खुद को भी अपग्रेड करते जा रहे हैं with the passage of time ठीक? अब इससे क्या हो रहा है कि फार्मर्स हमारे क्या हो रहे हैं? लिटरेट हो रहे हैं, ठीक? क्योंकि वो खुद को भी अपग्रेड करते जा रहे हैं, नई अगर मशीन्स वो ले रहे हैं और चीज़ों को अडेप्ट कर रहे हैं तो उनको वो सीखना भी पड़ेगा कैसे चलाना है, कैसे यूज़ करना है ना? तो वो क्या हो रहा है उससे? लिटरेट भी हो रहे हैं, उन्हें चीज़ें समझ में आ रही है और वो नॉलेजेबल भी हो रहे हैं, ठीक? और जिसकी वजह से क्या हो रहा है कि हमारी कंट्री का जो लिटरेसी रेट है वो बढ़ रहा है, ठीक है? होप कि आपको ये समझ में आ गया होगा। और ये क्या थे? positive इम्पैक्ट पड़े थे हमने globalization के वर्ल्ड इकोनॉमी पे, ठीक? आपके बुक में ऐसा कहीं भी नहीं दिया हुआ है कि positive negative, लेकिन दोनों एस्पेक्ट जाना जरूरी है, ठीक है? तो हम नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। नाउ अभी तो हमने बात करी positive इम्पैक्ट की, अब देख लेते हैं कि negative इम्पैक्ट क्या हुए, ठीक? सबसे पहला पॉइंट है अनइवन वेल्थ डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है? जैसा कि हम जानते हैं जो अमीर है वो और ज्यादा अमीर होता गया और जो गरीब है वो और ज्यादा गरीब होता गया, ठीक है? क्योंकि जरूरी नहीं है कि हर इंसान नई चीजों को अडेप्ट कर पाए इजीली, राइट? नेक्स्ट पॉइंट है हमारा एनवायरमेंट डिग्रेडेशन। अब जो फॉरेन कंट्रीज से जो बिजनेस यहाँ आ रहा है या फॉरेन कंट्रीज अपनी यूनिट्स यहाँ लगा रही हैं, तो वो क्या कर रही हैं, हमारे एनवायरनमेंट को डिग्रेड कर रही हैं, है ना? जितना ज़्यादा रिसोर्सेज यूज करना चाह रही हैं कर रही हैं, उसकी वजह से क्या हो रहा है, हमारा ही एनवायरनमेंट प्रॉब्लम में आ रहा है। जैसा कि अभी आप देख रहे हो लॉकडाउन हुआ, उसके बाद एनवायरनमेंट कितना अच्छा हो गया है ना। तो जितनी ज़्यादा इंडस्ट्रीज चलती जा रही थी उनका पॉल्यूशन, उसकी वजह से क्या हो रहा था, एनवायरनमेंट डिग्रेड हो रहा था, डिटोरिएट हो रहा था, ठीक। The local business has perished. हमारा जो लोकल बिजनेस, हमारा जो लोकल मार्केट है वो बहुत ज़्यादा अफेक्ट हो जाता है, है ना। क्योंकि देखिए जब आप बहुत ज़्यादा ग्लोबल इकोनॉमी में तो आप काम कर रहे हैं, लेकिन आप बहुत ज़्यादा इम्पोर्ट करने लग गए या बहुत ज़्यादा फॉरेन कंट्रीज़ के प्रोडक्ट्स पे डिपेंडेंट हो गए, तो हमारी जो लोकल मार्केट है वो कैसे काम करेगी, राइट। तो उनके लिए बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक हो गया। इसीलिए मैंने अपनी पिछले वीडियो में भी आपसे कहा था और इस वीडियो में भी आपसे कहूँगी, लोकल के लिए वोकल बनिए और इंडियन प्रोडक्ट्स को ही यूज़ करिए, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है high growth but problems of unemployment.
अब जो पर्सन स्किल्ड हैं या थोड़ी बहुत नॉलेजेबल हैं उन्हीं को एम्प्लॉयमेंट मिल पा रहा है, और जो लोग ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं हैं, इलिटरेट हैं, उनके लिए अनएम्प्लॉयमेंट की कंडीशन जनरेट हो जाती है, है ना। क्योंकि देखिए globalization में नई नई चीज़ें आ रही हैं, अपग्रेड हो रही हैं, तो वो जो पढ़ा लिखा है, जो लिटरेट पर्सन है, उसी को एम्प्लॉयमेंट मिल पाएगा। और उसकी वजह से क्या है कि ग्रोथ रेट हमारा बढ़ तो रहा है लेकिन उस हिसाब से नहीं बढ़ पा रहा है, ठीक। अफेक्टेड द एग्रीकल्चर सेक्टर। अब क्या फार्मर्स बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट हो गए जो नई मशीन्स हैं, ठीक है, उसकी वजह से क्या हुआ, एग्रीकल्चर सेक्टर बहुत डाउनफॉल में चला गया, या फिर बहुत सी आर्टिफिशियल है या केमिकल्स के बेसिस पे एग्रीकल्चर करा जा रहा है, वो भी क्या है, हार्मफुल है हम लोग के लिए। क्योंकि देखिए ऑर्गेनिक फार्मिंग एक अलग तरीका होता है जो कि बहुत ज़्यादा अच्छी होती है, लेकिन अगर आप आर्टिफिशियल तरीके से फार्मिंग कर रहे हैं तो वो ह्यूमंस को बहुत ज़्यादा अफेक्ट करेंगी, ठीक है। नेक्स्ट है लॉस ऑफ कल्चर। अब जैसा कि अब आप देख ही रहे हो इंडिया में वेस्टर्न कल्चर बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है, है ना। तो क्या हुआ, जो हमारी भारतीय संस्कृति थी वो कहीं ना कहीं पीछे हो गई, है ना। नेक्स्ट है मोनोपोली। अब मोनोपोली का क्या मतलब होता है कि अकेला राज होना, ठीक। अब जो विदेशी कंपनियां या फॉरेन कम-, जो कंपनीज हैं वो इंडिया में आई, ठीक है, तो उन्होंने क्या किया, अपनी मोनोपोली क्रिएट करने की कैस-, कैसे कोशिश करी। अब जैसे हम चाइना का एग्जांपल लेते हैं, मैंने पिछले वीडियो में भी आपसे बात किया था उस पर कि चाइना ने 90% टॉय मार्केट इंडिया में कैप्चर कर रखी है। अब क्या है, चाइना ने एक तरह से अपनी मोनोपोली ही क्रिएट कर ली ना यहाँ पे, ठीक। तो है तो ये globalization का ही इफेक्ट, क्योंकि एक कंट्री से दूसरे कंट्री ट्रांजैक्शंस हो रहे थे, राइट। तो ये हो गए हमारे negative इम्पैक्ट जो globalization ने डाले हैं वर्ल्ड इकोनॉमी पे, ठीक है। तो आई होप आपको ये समझ में आ गए होंगे, बहुत इजी पॉइंट्स थे। अब चलते हैं हम अपनी नेक्स्ट स्लाइड पे। नेक्स्ट है हमारा cross border mergers and acquisition, ठीक। cross border का मतलब हुआ जो हमारे नेशनल बाउंड्रीज के बाहर, ठीक। The process of globalization has been strengthened at the global economy and firms level as the phenomena of cross-borders mergers and acquisition gathered momentum. Merger and acquisition are a popular mode of investment for the firms wishing to project, consolidate and advance their global competitive position by selling off divisions that fall outside the scope of their core competence and acquiring strategic assets that enhance their competitiveness. ठीक है, देखिए cross border merger and acquisitions क्यों होते हैं, ताकि जो कंपनीज बहुत लॉस में जा रही हैं या वर्क नहीं कर पा रही हैं अकेले, उनको या तो मर्ज कर लिया जाए या उनको कंप्लीटली अक्वायर कर दिया जाए, और ताकि वो ठीक से वर्क कर सकें, ठीक है। तो हम इसको आगे और अच्छे से समझते हैं कि मर्जर और acquisition क्या होता है, तो आपको ये क्लियर हो जाएगा, ठीक है।
Now now what is merger? A merger may be defined as the combination of two or more independent business corporations into a single enterprise, usually involving the absorption of one or more firms by a dominant. So basically merger क्या है? कॉम्बिनेशन है कोई दो या दो से ज़्यादा इंडिपेंडेंट बिजनेस कॉरपोरेशंस का, ठीक है, और वो जब एब्जॉर्ब हो जाती हैं या मिल जाती हैं तो एक क्या बनती है, एक नई कंपनी बनती है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल हम एक कंपनी ए लेते हैं और एक कंपनी बी, ठीक है, ये दोनों क्या है, एक इंडिपेंडेंट बिजनेस कॉर्पोरेशन है, ठीक। जब इन दोनों ने मर्ज किया तो इन्होंने एक नई कंपनी, एक नई यूनिट फॉर्म कर ली जो कि हमारी कंपनी सी, ठीक। तो ये हमारा हो गया मर्जर, ठीक है। तो आई होप आपको मर्जर समझ में आया। अब समझते हैं कि acquisition क्या होता है। Acquisition may be defined as an act of one enterprise of acquiring directly or indirectly of shares, voting rights, assets or control over the management of another enterprise. मतलब acquisition में क्या होता है, बेसिकली कोई कंपनी एक कंपनी को अक्वायर करती है डायरेक्टली या इनडायरेक्टली, उसके शेयर्स को अक्वायर कर ले या उसकी वोटिंग राइट्स, ठीक, या उसके असेट्स पे कंट्रोल या उसकी मैनेजमेंट पे, ठीक है। तो इसमें कोई नई कंपनी नहीं फॉर्म होती है, लेकिन जो डोमिनेंट कंपनी होती है वो क्या करती है, दूसरी कंपनी को अक्वायर कर लेती है। फॉर एग्जाम्पल टाटा ने अक्वायर किया था जैगवार को, ठीक है। तो आई होप आपको मर्जर और acquisition के बीच में डिफरेंस ये समझ में आया होगा। और मर्जर की जहां तक बात है तो मर्जर में जो कंपनी नई फॉर्म होती है, ठीक है, तो उसके स्टॉक्स भी नए रहते हैं, ठीक, क्योंकि एक नई कंपनी फॉर्म हुई तो जो पुराने स्टॉक्स थे वो नहीं काउंट होते फिर। और जहां की बात करें acquisition में, तो acquisition में ऐसा कुछ भी नहीं होता है, ठीक है। और मर्जर क्या होता है, एक फ्रेंडली प्रोसेस होता है, दोनों दो या दो से ज्यादा कंपनीज हैं वो आपस में एक आ, क्या कहते हैं कॉपरेट करके मर्ज करती हैं, लेकिन acquisition फ्रेंडली भी हो सकता है और एक प्रॉपर टेक ओवर भी हो सकता है, ठीक। और मर्जर काफी ज्यादा एक्सपेंसिव होता है इन कंपैरिजन टू acquisition, ठीक है। सो आई होप आपको ये टॉपिक भी क्लियर हो गया होगा। अब हम मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में जहाँ पे हम आगे के टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे। Thank you so much for watching. Please मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, और हाँ, बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशंस ज़रूर मिले, ठीक है। तो चलिए अब हम मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में और अपने सेशन को आगे कंटिन्यू करेंगे। Till then bye bye, take care, stay healthy, stay safe.